तो आगे देखिए, ये जो सेल मेम्ब्रेन है वो राउंडेड होता है। डेंस के many small bubble like bubbles bubbles होते हैं इसमें सेल मेम्ब्रेन में बहुत सारे बबल जैसे। Into it cytoplasm cytoplasm उस दिन में मैंने आपको जो सेल का है स्ट्रक्चर समझाया था, ये हमारा सेल हो गया, ये होता है हमारा सेल। इसके जो मिड पार्ट होता है, ये होता है हाँ ये होता है इसके अंदर न्यूक्लियस। ये क्या होता है हमारा मिड पार्ट न्यूक्लियस। और जो ये सेल है, सेल की आउटर पार्ट है, थिन वॉल है, उसे हम कहते हैं सेल मेम्ब्रेन। और जो इस, इसके सेल मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस के बीच में एक जेली होती है, जिसे हम कहते हैं साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म, जो साइटोप्लाज्म है उसका, उसके सराउंडेड जो है बबल लाइक वोकल्स होते हैं अमीबा के सेल के अराउंड बबल लाइक वोकल्स होते हैं। जो अमीबा है वो चेंज कर सकता है अपनी शेप और पोजीशन, ये एक दूसरे को पुश करता है। और फिंगर लाइक जो बहुत ज़्यादा प्रोजेक्शंस होती है उससे हम कहते हैं pseudopodia. P S E P S E U D O P O D I A, pseudopodia. और फॉल्स फीट, या फिर हम इन्हें फॉल्स फीट भी कहते हैं, for movement and capture of the food. ये फूड कैप्चर करता है। और ये देखिए एगेस्ट वेस्ट, ये इसका वेस्ट है, ये इसका फूड वॉकल्स है, ये ये ये, और ये फूड पार्टिकल्स है, इसे इंजेशन, इंजेशन करके अंदर करता है, मीन्स ये कैप्चर करता है। और जो प्रेशोपीडियम है ये, और ये न्यूक्लियस है इसका मेन जो है सेल मेम्ब्रेन। तो हमारा जो चैप्टर है वो कंप्लीट होने को आया है। अब आपने देख ही लिया है, इसकी वजह से इतनी नीड नहीं है। उसके बाद हम एक बार लर्न कर लेते हैं हमने क्या क्या देखा। हमने जो देखा है डाइजेशन मीन्स न्यूट्रिशन और न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट के बारे में पढ़ा स्टार्टिंग में, और उसके बाद intake, mode of intake food means ingestion के बारे में पढ़ा, कितने तरीके होते हैं like sucking, chewing, biting, capturing, ये सब हमने पढ़ा। और utilization of the energy in the body, ये भी हमने पढ़ा। और जो ह्यूमन है वो अपने एलिमेंट्री कैनल्स के बारे में पढ़ा, सेक्रेटरी ग्लैंड्स के बारे में पढ़ा, buccal cavity, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, ending in the rectum, anus, ये सब के बारे में भी हमने मेन मेन में पढ़ा, बिल्कुल डिटेल में पढ़ा। और जितना आपके सिलेबस में है उतना तो ये कह सकती हूँ मैं डिटेल में पढ़ा। और जो मेन डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हैं, जूसेस सिक्रीट आउट जो होते हैं उनके बारे में पढ़ा। डाइजेशन इन द ह्यूमन जो है हमने वो सिस्टम कंप्लीट कर लिया। उसके बाद हमने पेनक्रियाज और सेलिवरी ग्लैंड्स के बारे में भी पढ़ा था और स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में पढ़ा। उसके बाद उसमें जो विली होती है विली के बारे में पढ़ा। हमने mode of feeding vary in और डिफरेंट ऑर्गेनिज्म ये भी पढ़ा। उसके बाद ingestion, digestion, absorption, elimination and egestion, इन सभी मोड्स के बारे में हमने पढ़ लिया। और डाइजेशन इन एनिमल्स भी और digestion in human, amoeba, amoeba, human, digestion in human, animal and amoeba के बारे में हमने कंप्लीट जो है जानकारी ले ली है।